ओम जय श्री कृष्ण। मैं Hare Ram Singh अपने आज इस वीडियो में चर्चा करने जा रहा हूँ गीता ज्ञान अध्याय थर्टीन। इसमें कृष्ण भगवान बोलते हैं कि हे अर्जुन, जिस भावना यानी जिस नियत से मनुष्य कर्म करता है वही कर्म किसी के लिए पाप बन जाता है और किसी के लिए पुण्य बन जाता है। कर्म के इस ज्ञान के द्वारा ही वह कर्म विकर्म और अकर्म बन जाता है। अर्जुन बोलते हैं कि हे केशव, यह कर्म विकर्म या कर्म क्या होता है? कृष्ण भगवान बोलते हैं, ये अर्जुन, जब मनुष्य निष्काम भाव से जो काम करता है उस कर्म का फल आदमी को नहीं भोगना पड़ता है। निष्काम भाव का मतलब है डिजायरलेस एक्शन। कर्म उसे कहते हैं जब कर्म सकाम भाव से किया जाता है और मनुष्य फल की इच्छा करता है, उसका फल कर्म के अनुसार अवश्य ही मिलता है। अच्छे कर्म का फल अच्छा होता है, बुरे कर्म का फल बुरा होता है। तब विकर्म क्या होता है? जब असत्य या हिंसा से कर्म किया जाता है वही कर्म विकर्म होता है। हे पार्थ, जैसे सूर्य उदय होते ही अंधकार नष्ट हो जाता है, वैसे ही ज्ञान का प्रकाश ज्ञान के अंधकार को नष्ट कर देता है। फिर मनुष्य परमात्मा के तरफ जाने वाले मार्ग से कभी भटकता नहीं। फिर ज्ञान के साक्षात्कार होने से मनुष्य जान जाता है कि वही कर्म पुण्य कैसे बन जाता है और वही कर्म पाप कैसे बन जाता है। इसलिए कहा जाता है, इसका मतलब यह होता है कि उस कर्म के पीछे उसकी भावना क्या है, उस कर्म के पीछे उसकी नीयत क्या है, तभी उस नीयत के अनुसार ही उस कर्म का फल उचित या अनुचित होता है। इसका मतलब यह है कि एक ही कर्म किसी के नियत के अनुसार पाप भी बन जाता है और वही कर्म पुण्य भी बन जाता है। कर्म की इस भावना के अनुसार मनुष्य के कर्म, अकर्म एवं विकर्म की पहचान होती है। मनुष्य जब निष्काम भाव से कर्म करता है तब उस कर्म का फल उस आदमी को नहीं भोगना पड़ता है। निष्काम भाव का मतलब डिजायरलेस एक्शन।
तब वह कर्म हो जाता है। कर्म उसे कहते हैं जब सकाम भाव से कर्म किया जाता है, तब उस कर्म का फल अवश्य मिलता है। अच्छे कर्म का फल अच्छा होता है, बुरे कर्म का फल बुरा होता है। और विकर्म वह है जो असत्य, छल कपट एवं हिंसा से कर्म किया जाता है। इसका मतलब यह है कि यह युद्ध विकर्म है क्या? क्योंकि इसमें हिंसा है। फिर कृष्ण भगवान बोलते हैं कि हे पार्थ, तुम अभी भी अज्ञान के अंधकार में ही भटक रहे हो। मैं अभी अभी तुम्हें यह बताया कि कर्म जिस भावना से किया जाता है उसी के अनुसार पाप या पुण्य होता है। जो काम अधर्म का नाश करने के लिए किया जाए अथवा अन्याय का नाश करने के लिए किया जाए, तो वो उस युद्ध में हिंसा के बावजूद भी मनुष्य सदगति को प्राप्त होता है। इसका मतलब कृष्ण भगवान बोलते हैं कि हे पार्थ, युद्ध करो, इसमें हिंसा करने के बावजूद भी आदमी सदगति को प्राप्त होगा, क्योंकि यह अधर्म के प्रति हिंसा होगी, यह अन्याय के प्रति हिंसा होगी। इसमें हिंसा के बावजूद भी आदमी सदगति को प्राप्त होता है कि यह अधर्म और अन्याय के प्रति ही, अन्याय के प्रति इसको युद्ध को किया जा रहा है। इसके साथ मैं आप लोगों से आग्रह करूंगा कि आप लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thank you very much. जय हिंद, जय भारत।